नमस्ते साथियों, आज हम अव्यय यानी कि अविकारी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो सभी एग्जाम के लिए यह उपयोगी होगा। तो आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है। तो इसमें चारों ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा है जो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। कमल हमेशा सच बोलता है, मैं सुबह पढ़ता हूँ, रमेश अधिक बोलता है या फिर बच्चे मैदान में खेलते हैं। तो इसमें हमें बताना है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो जो ऑप्शन सी है तो इसमें रमेश अधिक बोलता है, यही जो जो कि सही है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित किस वाक्य में रीतिवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है। रीतिवाचक मतलब ऐसा कौन सा जो क्रिया विशेष विशेषण है जिसमें क्रिया जो है यानी कार्य किस तरह से, किस शैली या किस ढंग से कार्य किया जा रहा है। तो तुम दिल्ली कब जाओगे, नदी में पानी अधिक बह रहा है। सी ऑप्शन है कि खेल का मैदान, खेल का मैदान विद्यालय के पास स्थित स्थित है। चौथा है जरा तेज कदम चलाओ झटपट पहुंचना है। तो इसमें बताना है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो इसमें जो ऑप्शन डी है जरा तेज कदम चलाओ झटपट पहुंचना है, तो यही क्या है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है, यानी जो क्रिया की विशेषता बताए वो क्रिया विशेषण तो किसमें हुआ है। तो ऑप्शन ए वाले में प्रशांत धीरे धीरे चलता है, इसमें धीरे धीरे क्या है, क्रिया की विशेषता को बता रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है। राम धीरे धीरे खाना खाता है, तो इसमें खाता है, धीरे धीरे खाना या फिर कोई नहीं जो कि ऑप्शन में है। तो इसमें बताना कौन सा यह विशेषण है। तो इसमें जो धीरे धीरे है वही क्या है, क्रिया विशेषण है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा अविकारी शब्द का भेद नहीं है। संबंध बोधक अव्यय, विस्मयादि विस्मयादि बोधक अव्यय, क्रिया विशेषण या फिर विशेषण। तो इसमें हम देखते हैं तो अविकारी जो है संबंध बोधक भी होता है, विस्मयादि बोधक भी होता है, क्रिया विशेषण क्रिया विशेषण भी होता है, एक होता है समुच्चय बोधक, किंतु जो विशेषण है वो अविकारी का भेद नहीं होता। ऑप्शन डी सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, वही प्रश्न रिपीट है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित वाक्य में उचित अव्यय चुनकर रिक्त स्थान को भरना है। तो वहाँ मोहन के डैश कोई नहीं था, या और अलावा या फिर अथवा। तो इसका जो सही ऑप्शन है सी ऑप्शन होगा, यानी कि अलावा, वहाँ मोहन के अलावा कोई नहीं था, कोई नहीं था। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि कालवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग किसमें हुआ है। कालवाचक यानी जिसमें समय का हमें पता चले कि कौन सा कौन सी क्रिया में समय का बोध हो रहा है। तो आज मेरी परीक्षा है, तुम बहुत धीरे धीरे चलते हो, रमेश यहाँ रहता है, वह उतना ही भार उठा उठा पाएगा। तो इसमें कालवाचक का पता करना है। तो इसमें ऑप्शन ए जो है आज मेरी परीक्षा है, यही वाला इसका सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न देखते हैं कि ऐसे अव्यय शब्द जो एक दूसरे शब्द से एक वाक्य को दूसरे वाक्य वाक्य से या फिर एक वाक्यांश को दूसरे वाक्यांश को जोड़ता है उसे क्या कहते हैं। विस्मयादि बोधक, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक या फिर समुच्चय बोधक। तो इसको हम क्या कहेंगे, समुच्चय बोधक अव्यय कहेंगे।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? तो देखेंगे परिमाणवाचक भी है, कालवाचक भी है, स्थानवाचक भी है, किंतु जो समानाधिकरण है वह क्रिया विशेषण का भेद नहीं है। तो समानाधिकरण किसका भेद है? तो ये समुच्चय बोधक का जो है समानाधिकरण भेद है। तो समुच्चय बोधक भी जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? समानाधिकरण और व्याधिकरण, किंतु क्रिया विशेषण का यह भेद नहीं है। ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो अभिनव अपना काम फटाफट करता है, तो इसमें जो फटाफट है यही बताना है कि इसमें कौन सा क्रिया विशेषण है, अपना काम फटाफट करता है। तो इसमें क्रिया विशेषण बताना है, तो इसमें जो ऑप्शन सी है यही जो है फटाफट वह काम करता है। अगला प्रश्न है कि क्रिया होने का समय प्रकट करते हैं उसे क्या कहते हैं? कालवाचक, रीतिवाचक या फिर परिमाण क्रिया, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण या फिर कोई नहीं। तो जिसमें समय का हमें बोध होता है, पता चलता है, तो उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि हे प्रभु मेरी प्रार्थना सुन लो में जो भाव कौन सा प्रकट हो रहा है, स्वीकृति बोध का, बोधक का या फिर भय बोधक का या संबंध बोधक या फिर घृणा बोधक का। तो इसमें जो है हे प्रभु मेरी प्रार्थना सुन लो, तो इसमें संबंध बोधक का भाव प्रकट हो रहा है। ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि दो शब्दों या वाक्यांशों को मिलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहेंगे? दो शब्दों या वाक्यांशों को मिलाने वाले को समुच्चय बोधक कहते हैं। अगला प्रश्न रिपीट हो गया है। आगे देखते हैं जो शब्द क्रिया की विशेषता को प्रकट करता है उसे क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। अगला प्रश्न है कि इनमें से विस्मयादि बोधक शब्दों में कौन सा भाव प्रकट होता है? आश्चर्य, घृणा, शोक या फिर सभी। तो ये सभी जो है विस्मयादि बोधक के भाव प्रकट होते हैं। ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि संबंध बोधक शब्द किसके बाद जुड़ते हैं? संज्ञा सर्वनाम के बाद, केवल सर्वनाम के बाद, या फिर संज्ञा सर्वनाम के बाद भी और पहले भी, या केवल संज्ञा के बाद। तो जो संबंध बोधक शब्द होते हैं वे संज्ञा सर्वनाम के बाद जुड़ते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि संज्ञा सर्वनाम का शेष वाक्य के साथ संबंध जोड़ने वाले को क्या कहते हैं? तो जो संबंध जोड़ने वाले को संबंध बोधक कहते हैं। ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है क्रिया विशेषण किसकी विशेषता बताता है? संज्ञा की, सर्वनाम की, क्रिया की, काल की। तो क्रिया विशेषण क्रिया की विशेषता बताएगा। ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न है कि समुच्चय बोधक के उदाहरण कौन सा है? के पास, से दूर और क्योंकि, में पर या फिर सुबह रात। इसमें समुच्चय बोधक का जो उदाहरण है ऑप्शन बी होगा, और क्योंकि जो वाक्यांशों को जोड़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि विजयी हो तुम अवश्य शत्रु को हरा सकोगे। हर्ष बोधक, घृणा बोधक, शोक बोधक या फिर आशीर्वादक बोधक बोधक होगा। तो विजयी हो तो किसी को आशीर्वाद दिया जा रहा है तो ये ऑप्शन डी होगा, आशीर्वाद बोधक। अगला प्रश्न देखते हैं कि अव्यय शब्द के मुख्यतः कितने भेद माने जाते हैं? तो अव्यय शब्द के जो मुख्यतः जो होते हैं चार भेद माने जाते हैं। कौन कौन से? क्रिया विशेषण है, संबंध बोधक है, समुच्चय बोधक है और विस्मयादि बोधक है। किंतु निपात भी अव्यय के भेद होते हैं, तो यहाँ पर केवल मुख्य मुख्य रूप से पूछा है तो चार ही माना जाएगा। अगर वैसे पूछता है कि अव्यय के कितने कुल कितने भेद होते हैं तो पाँच होता है निपात को लेकर के।
अगला प्रश्न देखते हैं कि हिंदी में समुच्चय बोधक के कितने भेद होते हैं? तो अभी हमने देखा कि इसके जो है दो भेद होते हैं, एक समानाधिकरण होता है, एक व्याधिकरण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो क्रिया विशेषण के भी जो चार भेद होते हैं, तो ऑप्शन बी होगा चार भेद, मतलब स्थानवाचक होता है और कालवाचक और रीतिवाचक और परिमाणवाचक। तो इस तरह से क्रिया विशेषण के चार भेद हो गए। अगला प्रश्न है कि अव्यय शब्द को दूसरा नाम क्या है? तो उसको अविकारी भी कहते हैं, ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है कि थोड़ा सा में थोड़ा सा में कौन सा निपात है? आदर बोधक है, परिमाण बोधक है, स्वीकार, स्वीकारार्थक है या फिर निषेध बोधक है? तो इसमें थोड़ा सा, कम, बहुत, ये सब क्या है, कौन सा निपात के अंतर्गत आएगा? तो ये परिमाण बोधक के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न है कि कभी में कौन सा अव्यय होगा? कभी कभी में कौन सा अव्यय होगा? तो यह कालवाचक है जिसमें हमें समय का पता चलता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि बाहर जो है कौन सा अव्यय, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। तो बाहर जो है ये कौन सा अव्यय है? तो ये स्थानवाचक अव्यय होगा, यानी ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं कि वैसे में कौन सा अव्यय होगा? अब वैसे में कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक या परिमाणवाचक। तो वैसे में रीतिवाचक अव्यय का प्रयोग होता है। रीतिवाचक मतलब जो क्रिया की शैली का ढंग का हमें पता चलता है कि जो क्रिया है वो किस प्रकार से की जा रही है, तो हमें ढंग के अनुसार हम पता कर लेते हैं। तो वैसे जो एक अव्यय है यह रीतिवाचक अव्यय के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इकतीसवां प्रश्न है कि कुछ कौन सा अव्यय है? तो कुछ कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक या फिर परिमाणवाचक। तो जो कुछ अव्यय है यह परिमाणवाचक के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, थर्टी टू प्रश्न है कि संजना परसों आएगी, ये इस वाक्य में रेखांकित शब्द में क्रिया विशेषण कौन सा, यानी परसों जो है ये कौन सा क्रिया विशेषण है? तो कालवाचक है, परिमाणवाचक है, स्थानवाचक है या फिर रीतिवाचक है। तो परसों समय का बोध हो रहा है तो यह कालवाचक के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखते हैं, वह क्या चौका मारा में जो रेखांकित शब्द अव्यय कौन सा है? तो वह इसमें बताना कौन सा अव्यय, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, निपात या फिर विस्मयादि बोधक। तो यह विस्मयादि बोधक के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि विद्यालय के सामने सुंदर बगीचा है, रेखांकित शब्द कौन सा, यानी जो के सामने वो कौन सा जो अव्यय होगा, क्रिया विशेषण है, संबंध बोधक है, निपात है या फिर समुच्चय बोधक। तो यहाँ के सामने मतलब संबंध बताया जा रहा है विद्यालय के सामने, तो यहाँ ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि क्रिया विशेषण शब्द होते हैं, दो क्रियाओं को जोड़ने वाले होते हैं या क्रिया विशेषण दोनों का मेल कराने वाले होते हैं या क्रिया की विशेषता को बताने वाले होते हैं। ऑप्शन डी संज्ञा सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों के संबंध को बताने वाले होते हैं। तो अभी हमने देखा कि जो क्रिया विशेषण वो क्रिया की विशेषता को बताते हैं उसे क्रिया विशेषण कहते हैं, ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न है कि कौन सा क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? तो कालवाचक भी, रीतिवाचक भी, स्थानवाचक है, किंतु जो नीतिवाचक है वो क्रिया विशेषण का भेद नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि छात्र कक्षा में ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं तो इसमें ध्यानपूर्वक जो रेखांकित शब्द किया गया इसमें बताएँ कौन सा क्रिया विशेषण है, रीतिवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक या फिर परिमाणवाचक। तो इसमें जो ध्यानपूर्वक है वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन ए होगा, यानी छात्र जो कक्षा में ध्यानपूर्वक ढंग से पढ़ते हैं तो यहाँ पर रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, और भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।